उसको भी देखिए रूट पार कर रही है और भाग रही है अभी। तो गाइस फाइनली हम लोग आए थे वीडियो शूट करने के लिए और यहाँ पर पीछे देखिए मुलायम भाई हैं और दिवाकर भाई हैं और यहाँ पर दिख गई है एक नीलगाय। तो हमने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए, वैसे भी हमारा वीडियो लो में चल रहा है और वीडियो वायरल नहीं हो रहा है, तो सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए। तो यहाँ पर देखिए घुस रही है अंदर, दिखाते हैं आप लोगों को। देखिए भाग रही है और कुछ ऐसा सीन है। और ये देख के पता नहीं क्यों भड़क जाती हैं। और मुलायम भाई जो एक नीलगाय पकड़े थे वो नहीं भाग रही थी, पता नहीं क्यों इसे क्या हो गया है, भाग रही है। वो बीमार थी इसलिए नहीं भाग रही थी। इसके पास में ले चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। पता नहीं क्यों भाग रही है देखिए। और हमारे एरिया का कुछ सीन ऐसा है देखिए। तो सो गाइस देखिए वो वहाँ पर चली गई है खेत में, और जैसे जैसे हम जा रहे हैं वैसे वैसे वो भी जा रही है, भाग रही है। देखिए ताक भी रही है, लगता है मारेगी। देखिए तो हमारे एरिया में चलते हैं, देखते हैं और भी अगर नीलगाय होगी तो दिखाएंगे। और यहाँ पर एक ही है, तो चलते हैं अपने एरिया की तरफ, बने रहिए। भाई फाइनली हम लोग आ चुके हैं मुलायम भाई घर पे, और रहे बिरजभान भाई और रहे हिमांशु भाई और मुलायम भाई यहाँ पर हैं। और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मुलायम भाई के घर के बगल में ही एक नीलगाय आ गई है, तो दिखाते हैं आप लोगों को, बने रहिए ब्लॉग में। सो गाइस देखिए वहाँ पर धीरे धीरे आ रही है,
जब खोल के दे खोली तो एक बार हाँ, नहीं तो एक घंटा बाद।
और अगर उसके तरफ जाएंगे तो भाग जाएगी। अभी उस दिन भी भागी गई थी। एक इधर और एक उधर आ रही है अभी। पास से ले चलते हैं, दिखाते हैं, अगर भाग गई तो कोई बात नहीं है, और ले चलते हैं पास से। तो सो गाइस देखिए भाग रही है, बहुत तेज़ से भाग रही है। इसके पास में गए तो भाग रही है। और और वहाँ पर देखिए एक जानवर भी जा रहा है, लगता है कहीं पर छांव ढूंढ रही है और ताक रही है वहाँ से। और इसके पीछे एक और आ रहा था, तो यहाँ पर देखिए चलते हैं वहाँ पर छांव में चलते हैं। लगता है रूट बदल रही है, देख के डर रही है। सो गाइस देखिए वो वाली भाग गई और एक दूसरी यहाँ पर है और देखिए भाग रही है ये भी, अभी भाग ही जाएगी हमको लगता है। चलते हैं उसके आगे पास में, ये रूट पार कर रही है और भाग रही है भी।
गाइस फाइनली हो चुकी है रात और रात के भी बज रहे हैं नौ और मुलायम भाई घर और से आ चुके हैं। तो आज का ब्लॉग यहीं पर समाप्त करते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।